हेलो गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, आइए शुरू करते हैं हम लोग आगे का remove too चैप्टर। कल इसके पिछले मतलब पिछले क्लास में हम लोगों ने remove too के बारे में बेसिक जानकारियाँ प्राप्त की थी। अभी हम आगे पढ़ेंगे remove too के बारे में। और दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूँ कि remove too से आपका एक भी क्वेश्चन रुकेगा ही नहीं, मतलब एग्जाम में आएगा और आप उसे सॉल्व कर लोगे देखते ही, ठीक है। तो remove too में मैंने बताया था कि एक्चुअली किसी सेंटेंस में टी ओ ओ जिसकी हिंदी होती है भी, एक तो ये हिंदी हो गई भी, और एक होता है टू का हिंदी हद से ज़्यादा, मैं यहाँ लिखा भी हूँ हद से ज़्यादा। तो होता क्या है ना कि एग्जाम में किसी सेंटेंस में टी डबल ओ दे देगा और कहेगा कि इस टू को रिमूव करो यानी हटा दो, और उसके बदले में कोई और शब्द रखो। तो यही हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। तो कल हमने भी के बारे में पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे remove too में टी डबल ओ टू का हिंदी हद से ज़्यादा वाला, ठीक है। इसमें कुछ टाइप्स हैं, उन टाइप्स पर चर्चा करूंगा मैं, और बहुत ही सिंपल है। हमारा जो टाइप है ये टाइप वन है। कौन सा है? टाइप वन है। बहुत ही बेसिक तरीके से समझना है और एकदम आज मतलब आज का पढ़ाई अगर आप मन से पढ़ लेते हो, बढ़िया से पढ़ लेते हो, बहुत आसान भी है, तो समझ लो कि ये पूरा चैप्टर ही ख़त्म, ठीक है। तो टाइप वन ही पूरा इंपॉर्टेंट टॉप टाइप है। तो देखो ध्यान से, होता क्या है कि टी डबल ओ के बाद कोई एडजेक्टिव आता है। अच्छा, एडजेक्टिव क्या होता है? Brave, tall, good, smart, lazy, fat, ये सब एडजेक्टिव होता है, ठीक है ना, विशेषण। और इसके बाद टू प्लस we one आता है। दोस्तों मैं अभी आपको fill in the blanks, common error बहुत कुछ इससे सॉल्व करा दूंगा, ठीक है ना। तो बहुत एकदम ध्यान से समझते रहना है। तो to plus adjective, to plus V one, ये स्ट्रक्चर है हमारा। यही सेंटेंस में देगा और कहेगा कि इसमें से ये टू हटाओ। तो आप जब टू हटाने को कहेगा ना, तो आप क्या करोगे, इस टू के जगह रख दोगे सो। क्या रख दोगे? सो रख दोगे। टू का हिंदी क्या है? हद से ज़्यादा। और सो का भी हिंदी यहाँ पे वही निकलेगा, हद से ज़्यादा, या सो का हिंदी होता है उतना। क्या होता है? उतना। चलो ये एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा। अच्छा, टू की जगह आपने क्या रख दिया? सो, फिर एडजेक्टिव वही है। हाँ, इसके बाद आप एक डैट लगाओगे, ठीक है ना, डैट जिसकी हिंदी होती है की, ठीक है ना। और उसके बाद इस ये जो टू प्लस we one बचाना, इसी को एक सेंटेंस में बदल दोगे। बहुत ही सिंपल है, अभी दिखाऊंगा। और वो सेंटेंस होना चाहिए नेगेटिव, निगेटिव याद रखिएगा। टू प्लस we one को एक सेंटेंस में बदलेंगे और वो सेंटेंस होगा नेगेटिव। बस यही रखना है आपको। मैं फिर से बता रहा हूँ, आप पहले नोटबुक में लिख लो। To plus adjective, to plus V one जब ये सेंटेंस में दिखेगा तो हम सो एडजेक्टिव करके दैट जोड़ करके एक वाक्य उसमें जोड़ देंगे और वो सेंटेंस होना चाहिए नेगेटिव। तो आपने लिख लिया तो आप एग्जाम्पल देखो, ठीक है, एकदम ध्यान से देखो। लिखा है कि he is too fat to run. अब प्यार से देखो, ध्यान से देखो, टू प्लस एडजेक्टिव, इसमें फैट क्या है? इसमें फैट क्या है? फैट एडजेक्टिव है। To plus V one, run क्या है? वर्ब का पहला रूप है। तो he is too fat, Hindi निकालो, वह हद से ज़्यादा मोटा है, टू रन, दौड़ने के लिए। तो इस इसी सेंटेंस को देख करके कहेगा कि ये जो टी डबल ओ है उसको हटाओ और उसके जगह पे कुछ और शब्द लगाओ। तो बहुत ही सिंपल है, टू की जगह पे आप सो लगा दो, चलो लगा दिया। He is सो फैट, वह हद से ज़्यादा मोटा है या वह इतना मोटा है दैट, देखो स्ट्रक्चर में दैट था, मैंने दैट भी लगा दिया, दैट और एक वाक्य बना दो। तो वाक्य तुम किसी भी तरीके से बना सकते हो, बस नेगेटिव होना चाहिए। लेकिन ज़्यादातर एग्जाम में कैनॉट ही आता है, लेकिन आप कुछ भी लगा सकते हो, ठीक है ना। वो एग्जाम्पल मैं, मैं आगे दिखाऊंगा। तो वह इतना मोटा है कि वह दौड़ नहीं सकता, ही कैनॉट रन, हो गया सिंपल, यही चीज़ है। इससे फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं, कॉमन एरर्स आते हैं, ये मैं आगे आपको बताऊंगा, ठीक है। अच्छा, ये नॉट का मतलब नेगेटिव, ठीक है ना। आप चाहो तो नेवर लगा लो, नेवर भी तो नेगेटिव होता है। आप कोई भी नेगेटिव वर्ड लगा लो, सेंटेंस बस नेगेटिव होना चाहिए, ठीक है ना। एकदम ये किताब से अलग बता रहा हूँ, जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, जो एग्जाम में आता है मैं वो चीज़ बता रहा हूँ। तो स्ट्रक्चर आप देख लो, मेन स्ट्रक्चर यही है हमारा पहला type one, to plus adjective to plus V one को जब आपसे कहे कि टू हटाओ, रिमूव करो, तो आप टू की जगह सो कर दो, बाकी एडजेक्टिव सेम रहेगा। हाँ, आगे टू प्लस वी वन को डैट से जोड़ करके एक सेंटेंस में बदल दोगे और वो सेंटेंस हमेशा क्या होगा, नेगेटिव होगा। हिंदी से भी क्लियर हो जाता है। जैसे he is too small to touch the fan. अब देखो यहाँ पर ये पूरा स्ट्रक्चर है हमारा, to plus adjective to plus V one, touch verb का पहला रूप है। तो वह इतना छोटा है कि वह, मतलब वो हद से ज़्यादा छोटा है इस पंखे को छूने के लिए, मतलब क्या, वह हद से ज़्यादा छोटा है कि इस पंखे को छू नहीं सकता है। तो अब सिंपल है, he is so small that, देखो दैट आ गया कनेक्टिव हमारा जोड़ने वाला, ही can not touch the fan, sentence एक बन गया। वह इतना छोटा है कि पंखे को छू नहीं सकता। तो उम्मीद करते हैं कि आपको क्लियर हो रहा होगा। बहुत सारे एग्जाम्पल्स दूंगा और इन्हीं एग्जाम्पल्स में से एक आएगा भी, ठीक है, जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ उसी में से आएगा भी। She is too lazy to work, अभी ध्यान से देखो, टू लेजी टू वर्क का मतलब हद से ज़्यादा आलसी है काम करने के लिए, अर्थात क्या वह इतना आलसी है या वह उतना आलसी है कि वह काम नहीं कर सकती है। तो शी इज सो लेजी, देखो टू की जगह मैंने क्या कर दिया, सो कर दिया, दैट लगा दिया और एक वाक्य बना दिया नेगेटिव। सकता है अच्छा लग रहा है इसीलिए कैनॉट से बना रहा हूँ, ठीक है ना। तो वह इतनी आलसी है कि वह काम नहीं कर सकती है, she is so lazy that she cannot work, ठीक है ना। अगर आप चाहो कि कैनॉट से नहीं किसी और से बनाना चाहो, जैसे वह इतना आलसी है कि काम नहीं करेगी, मान लो गागेगी बोलना है तो ऐसे बोलो ना, शी विल नॉट वर्क, ठीक है। वो इतना आलसी है कि काम नहीं करेगी, कोई बात नहीं, आप विल से बना लो, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है, आप मतलब जैसे बनाना चाहो वैसे बना सकते हो। मान लो तुम्हें कहना हो कि वह इतना आलसी है कि वह काम नहीं करती है, तो ऐसे बना लो, she is so lazy that she does not work, ठीक है ना। डू डज कुछ भी लगा लो, बस नेगेटिव सेंटेंस होना चाहिए। मैं ये बात इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में यही चीज़ आती है, ठीक है। ज़्यादातर यही रहेगा कैनॉट, लेकिन किसी भी टेंस से बना सकते हो आप। चलो, यू वर, थोड़ा ध्यान देना, पास्ट थोड़ा किया है। You were too weak to stand, यही तो स्ट्रक्चर है हमारा, to plus adjective to plus V one, adjective यहाँ पर वीक है, ठीक है ना।
तो तुम थे हद से ज़्यादा कमज़ोर खड़ा होने के लिए, मतलब क्या, तुम इतना कमज़ोर थे कि खड़ा नहीं हो सकते थे। पास्ट चल रहा है ना, इसलिए कैन को कुड कर देना, ध्यान रहे। आपने पढ़ा भी है सेंटेंस की शुरुआत अगर पास्ट हो तो आगे भी पास्ट होता है, तो कैन है तो कुड हो जाएगा, और क्या। तो you were so weak, तुम इतने कमज़ोर थे, देखो सो लगा दिया मैंने टू के जगह पे, फिर आगे मैंने दैट लगाया, फिर एक सेंटेंस बना दिया, यू कुड नॉट स्टैंड, तुम इतने कमज़ोर थे कि तुम खड़ा नहीं हो सकते थे। क्लियर है? जितना एग्जाम्पल दे रहा हूँ उसी में से आएगा, ठीक है। ज़्यादा एग्जाम्पल ही दूंगा, पढ़ाई कम है, एग्जाम्पल्स ज़्यादा है, ठीक है ना। She is too foolish to solve this question. अब देखो इतना बड़ा सेंटेंस है, लेकिन हमारा मेन तो यही है ना, to plus adjective to plus V one, ठीक है, टू प्लस वी वन तो टू प्लस एडजेक्टिव। तो इसका बनेगा कैसे, वह हद से ज़्यादा मूर्ख है इस सवाल को हल करने के लिए, अर्थात वो इतना मूर्ख है कि सवाल को हल नहीं कर सकती है। तो she is so foolish that she can not solve this question, हो तो गया। सो लगाया मैंने, दैट लगाया और नेगेटिव बना दिया वाक्य। वह इतनी मूर्ख है कि इस सवाल को हल नहीं कर सकती है। Meera is too heavy to jump, Meera हद से ज़्यादा भारी है, टू हैवी, हैवी एडजेक्टिव है, मीरा हद से ज़्यादा भारी है टू जंप, कूदने के लिए। मीरा हद से ज़्यादा भारी है कूदने के लिए, अर्थात मीरा इतनी भारी है कि कूद नहीं सकती है। तो सिंपल है, Meera is so heavy that she can not jump, Meera इतनी भारी है कि कूद नहीं सकती है। अच्छा, अगर ये मीरा इज की जगह वाज रहता ना, तो हम यहाँ पे वाज लगाते हैं ना, और यहाँ पे कैनॉट को कुड नॉट में बदल देते हैं, है ना। अच्छा, कुड नॉट अलग अलग होता है, लेकिन कैनॉट एक ही में चिपका रहता है, ये ध्यान दीजिएगा। चलो, यू आर टू बिजी, तुम हद से ज़्यादा बिजी हो भाई, टू डू दिस वर्क, इस काम को करने के लिए। अब देखो हमारा स्ट्रक्चर पे यही ना था, to plus adjective to plus V one, simple. तो इसका remove too करना है तो सो, सो लगा के बना लो। यू आर सो बिजी, तुम इतने बिजी हो कि you can not do this work, तुम इस काम को नहीं कर सकते, simple. You, uh, we are too tired, हम हद से ज़्यादा थके हुए हैं, टू वॉक, चलने के लिए। हम हद से ज़्यादा थके हुए हैं चलने के लिए, अर्थात हम इतने थके हैं कि हम चल नहीं सकते हैं। We are so tired that we can not walk, हो तो गया, बहुत सिंपल। अगला एग्जाम्पल है, इसी में से आएगा, जो जो एग्जाम्पल दे रहा हूँ उसी में से आएगा भी। He is too slow to win the race, यही हमारा इतना स्ट्रक्चर है, to plus adjective to plus V one. वह हद से ज़्यादा धीरे है, मंद है, टू विन, जीतने के लिए रेस को, मतलब हद से ज़्यादा धीरे है वो रेस को जीतने के लिए, अर्थात वह इतना धीरे है कि रेस को नहीं, नहीं जीत सकता है, ठीक है। तो बन गया he is so slow that he can not win the race. प्यारे बच्चों, आप इस चैप्टर को शायद आप हल्के में लेते होंगे, आप सोचते होंगे कि बहुत ही सिंपल है, लेकिन जब आप English बोलोगे ना, आपको बहुत बार ऐसे वाक्य मिलेंगे जब अगर आप ये चैप्टर बढ़िया से नहीं पढ़े होगे, आप हिंदी नहीं निकाल पाओगे। कई बार सामने वाला अगर अच्छा English बोलता है, आपके सामने बोल देगा और आप उसकी असली भाव को नहीं समझ पाओगे। अभी तो ये टाइप वन है, अभी आपको टाइप टू, टाइप थ्री, टाइप फोर भी पढ़ना है, और जब ये टाइप फोर तक पढ़ लोगे ना तो आप एकदम एक्सपर्ट हो जाओगे इस टॉपिक में, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें नई नई मिलने वाली है, अभी आपको अंदाज़ा नहीं है उन नई नई चीज़ों का।
जो सभी लोग देखते तो हैं और गलत अर्थ भी निकाल लेते हैं, लेकिन हम इसमें बताएंगे आपको इसका असली अर्थ कि इसमें और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। यू आर टू ओल्ड, तुम हद से ज़्यादा बूढ़े हो, टू रन, दौड़ने के लिए। देखो ये स्ट्रक्चर है हमारा, to plus adjective to plus V one. तो तुम हद से ज़्यादा बूढ़े हो दौड़ने के लिए, अर्थात तुम इतने बूढ़े हो कि तुम दौड़ नहीं सकते भाई। You are so old that you can not run, ठीक है। अच्छा, इस सो की जगह ना तुम वेरी नहीं कर सकते, मच नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं करोगे आप। आप क्या करोगे, सिर्फ सो। तो यही फिल इन द ब्लैंक्स में भरने को आता है क्या, तो आगे दैट वाला वाक्य दिखा देगा और इसी को भरने को दे देगा, तो अब पता रहेगा तब तो भरोगे, और इसमें टू ही भरोगे जब टू प्लस वी वन आगे रहेगा तो। तो क्या करेगा ना एग्जामिनर कि ये टू प्लस वी वन दिखा देगा और ये टू भरने को दे देगा। मैं आगे दिखाऊंगा अभी, ठीक है। अभी ये एग्जाम्पल देख लो, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। प्राउड का हिंदी होता है घमंडी, ठीक है, क्या होता है, घमंडी, ठीक है। तो she is too proud to learn, learn का मतलब होता है सीखना, तो too plus adjective to plus V one, proud adjective है, ठीक है ना, एक गुण है, बुरा गुण है। तो वह हद से ज़्यादा घमंडी है सीखने के लिए, अर्थात वो इतनी घमंडी है कि सीख नहीं सकती है, ठीक है। तो she is so proud that she can not learn, ठीक है। ही इज़ टू पुअर, देखो मैंने इतने एग्जाम्पल्स दिया है ताकि आपको कोई थोड़ा भी दिक्कत ना हो। He is too poor to buy this book, structure कहाँ है भाई, स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल है, इतना, to plus adjective to plus V one, ये डबल ओ है, ध्यान देना। वह हद से ज़्यादा गरीब है इस किताब को खरीदने के लिए, मतलब क्या, वह इतनी गरीब है, वह इतना गरीब है कि किताब नहीं खरीद सकता है। तो he is so poor that he can not buy this book. Clear है। अगला एग्जाम्पल है, यू आर टू लेट, तुम भाई हद से ज़्यादा लेट हो गए हो, to catch the train, train को पकड़ने के लिए। देखो ये स्ट्रक्चर है हमारा, तो कैसे remove too होगा, तो सो लगा दो बस और डैट से सेंटेंस बना दो नेगेटिव। तो तुम इतने लेट हो, you are so late that you can not catch the train, कि तुम ट्रेन को कैच नहीं कर सकते हो। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा पूरा। Sita is too young, Sita हद से ज़्यादा यंग है अभी, मतलब बच्ची है, छोटी है, टू प्ले दिस गेम, इस गेम को खेलने के लिए। तो यही ना स्ट्रक्चर है हमारा, to plus adjective to plus V one, young यहाँ पर एडजेक्टिव है। तो सीता हद से ज़्यादा यंग है इस गेम को खेलने के लिए, अर्थात इतना यंग है कि वो खेल नहीं सकती इस गेम को। तो Sita is so young that she can not play this game, simple. अगर इज की जगह वॉज रहता तो हम आगे कैन नॉट को कुड नॉट करते। अब आता है फिल इन द ब्लैंक्स, जो एग्जाम में आता है मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। He is dash timid to face this danger, very much so too. होगा क्या भाई प्यारे, मैं आपको स्ट्रक्चर बता चुका हूँ, Adjective to plus V one. तो इस स्ट्रक्चर में क्या था, टी डबल ओ था ना इस स्ट्रक्चर में। तो आप देखो ना, टू फेस, फेस का मतलब सामना करना, और ये एडजेक्टिव दे दिया तो यहाँ पे क्या भर पाओगे? देखो नहीं पता रहेगा तो सब दुनिया भर का चीज़ों में कंफ्यूजन रहेगा। आंसर होगा यहाँ पे D, he is too timid to face this danger. Structure के हिसाब से टी डबल ओ होगा। वह हद से ज़्यादा डरपोक है इस खतरे को सामना करने के लिए, अर्थात वो इतना डरपोक है कि खतरे का सामना नहीं कर सकता। remove too करे तो सो लगा के बना देना है, बस अभी पूछा है कि क्या भरा, भरा जाएगा। You are dash lazy that you cannot do this work. तुम इतने आलसी हो कि तुम इस काम को नहीं कर सकते। होगा क्या? तो प्यारे बच्चों आप पढ़े हो स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में क्या था कि अगर दैट से वाक्य बनेगा तो यहाँ पे सो लगाओगे ना, वेरी मच सो टू, कितना बढ़िया बढ़िया ऑप्शंस दिया है। जो नहीं जानेगा वो वेरी में भी कंफ्यूज होगा, सो और टू सब में कंफ्यूज होगा। लेकिन हमने पढ़ा कि जब दैट से वाक्य बने आगे नेगेटिव है तो हम क्या लगाएंगे, सिंपल सो। तो आंसर होगा क्या, so. You are so lazy that you can not do this work. ठीक है, दो स्ट्रक्चर है, टू प्लस वी वन दिखे, क्या दिखे, टू प्लस वी वन दिखे तो तुम एडजेक्टिव के साथ टू लगाना, और अगर दैट से एक सेंटेंस दिखे तो तुम एडजेक्टिव के साथ क्या लगाओगे, सो लगाओगे। ऐसे ही पूछता है, कॉमन एरर भी आता है, ठीक है ना। इसी एग्जाम्पल में क्या करेगा कि यहाँ पर दे देगा मान लो वेरी, ठीक है, और ऐसे काट के पूछेगा कि एरर कहाँ है, you are very lazy that you can not do this work. तो आप तो कहोगे ठीक ही लग रहा है, लेकिन भाई दैट से बना है ना, तो आप आराम से सो लगाओ, ठीक है। This news is dash bad that you can not tolerate it. यह खबर इतनी बुरी है कि तुम इसे टॉलरेट यानी सह नहीं सकते। क्या हो सकता है बताओ, वेरी मच सो टू, चार ऑप्शन है। तो भाई आपने पढ़ा है कि जब दैट से बनेगा और आगे का वाक्य आएगा तो भाई हम क्या लगाएंगे, हम सो लगाएंगे। This news is so bad that you can not tolerate it. कोई अब दिक्कत नहीं होना चाहिए इस टॉपिक में। This book is dash costly that you can not buy it, very much so too. बताओ क्या हो सकता है, आप तो एकदम धुआं कर दोगे अब ऐसे क्वेश्चंस को। बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आता है भाई, बहुत बढ़िया बढ़िया। This book is dash costly that you can not buy it, that you can not buy it. अच्छा कैनॉट है ना, नेगेटिव है, नॉट की जगह आप नेवर लगाओ, जो मन करे वो लगाओ, नेगेटिव कोई भी वर्ड लगा सकते हो। बहुत सारे नेगेटिव वर्ड है, आगे बताऊंगा। तो दैट से बना है तो क्या लगाओगे, सो लगाओ चुपचाप। यह किताब इतनी महंगी है कि तुम इसे खरीद नहीं सकते। You are dash fat to run, देखो यहाँ पे टू प्लस वी वन है, adjective to plus V one, तो क्या पढ़े थे, T double O. You are dash fat to run, क्या हो सकता है, so too much very, answer होगा बी, तुम इतने मोटे हो कि तुम दौड़ नहीं सकते, ठीक है।
Mahesh is dash tall to enter this room, इस कमरे में प्रवेश करने के लिए वो बहुत ज़्यादा लंबा है, यानी इतना लंबा है कि प्रवेश नहीं कर सकता। इसमें होगा क्या, वेरी मच सो टू, क्या आंसर हो सकता है भाई? तो यहाँ पे देखो ना, टॉल एडजेक्टिव है, फिर टू प्लस वी वन की बात हो रही है आगे। चलो तो इंटर माने प्रवेश करना वर्ब है, टू प्लस वी वन, तो इस स्ट्रक्चर में क्या होगा, टी डबल ओ होगा ना, तो आंसर क्या होगा, डी। अगर दैट से बना रहता तो सो होता, ठीक है। तो प्यारे बच्चों टॉपिक हो गया क्लियर, और इसका टाइप टू मैं आपको अगले क्लास में बताऊंगा। कोई भी दिक्कत हो आप पूछ सकते हो, मुझे नहीं लगता कि दिक्कत अब होना चाहिए, लेकिन अगर होगा तो आप पूछिएगा, ठीक है ना। मैं हमेशा बताऊंगा क्योंकि I I want your selection, मैं आपका सिलेक्शन चाहता हूं कि जल्दी से आपका सिलेक्शन हो जाए, आप नौकरी करो, सैलरी आए, आप एंजॉय करो, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक, कल मिलेंगे अगले क्लास में। Thank you.